नमस्ते and welcome to my channel. मैं हूँ chef nikita और आज मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाते हैं परफेक्ट Rasgullas जो खाने में सुपर स्पॉन्जी टेस्टी होंगे और हाँ, इसे हर कोई आसानी से बना लेगा। सो गाइज़, आइए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं, है ना बड़े कमाल के। गाइज़ जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अब आइए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक लीटर Milk लिया है और इसे कुछ देर तक उबाल रही हूँ। उबलते उबलते ना इसका जो फेना है ये ऊपर इकट्ठा हो गया है। इसे चम्मच की मदद से मैं निकाल दे रही हूँ। फिर मैं गैस को बंद कर दूँगी जिससे उबाल कम हो जाए। अब इसमें मैं विनेगर डालूंगी करीबन एक डेढ़ या दो चम्मच, जैसे कि ये दूध फट जाए। उसके बाद बहुत ही धीरे धीरे हाथ से इसे हमें चलाना है और आप देखेंगे जस्ट सेकंड में ही हमारा दूध जो है ना वो फट जाएगा और जो छेना है ना वो क्रम्बल होके एक साथ आएगा। मतलब ऐसे छोटे-छोटे पार्टिकल्स में छिट्टा छितरा हुआ नहीं रहेगा। समझ में आ रहा है आपको? इसीलिए हम इसे धीरे-धीरे ही चलाएंगे। इसके बाद हम इसे ना स्क्वीज़ नहीं करेंगे, यानी निचोड़ेंगे नहीं, इसे बस कपड़े में लपेट के रख देंगे और अपने आप ही इसका पानी गरने देंगे। और इसे तब तक हम रखेंगे जब तक ये जो, अ, छेना है ना ये ठंडा ना हो जाए। तब तक हम चाशनी चढ़ा देते हैं। उसके लिए मैंने एक कप चीनी और चार कप पानी लिया है और पानी हम ऐड करेंगे वो बाद में है। और यही इसका मेन टेक्निक है कि इसे हमें कुक कैसे करना है। अगर आपने इसे कुक सही से कर लिया तो आपका rasgulla कमाल का बनेगा। उसके बाद इसमें हम डालेंगे इलायची। मैंने यहाँ पाँच इलायची लिया है जिससे बहुत अच्छा rasgulla में फ्लेवर भी आ जाए। और इसे ढक देंगे ताकि ये जल्दी कुक हो। उसके बाद ग्राइंडर जार में ये छेना डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे, ये आप देख सकते हैं, इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से भी कम अरारोट यानी Cornflour, आधा चम्मच से भी कम Maida और इसमें जस्ट पिंच मतलब नाम के लिए baking powder। समझ लीजिए अगर आपने इससे ज़्यादा डाला तो आपका rasgulla ख़राब हो जाएगा, इसलिए आधा पिंच बस नाम के लिए। और इसे ग्राइंड कर लेंगे और ऐसे ग्राइंड करेंगे कि एकदम ऐसे टेक्सचर में आ जाए ना कि हाथ में चिपके ही ना, एकदम स्मूथ चिकना हो जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें से पोर्शन निकाल लेंगे बहुत सारे। तो ना ही बहुत छोटा पोर्शन निकालेंगे ना ही बहुत बड़ा, क्योंकि rasgulla ना चाशनी में जाने के बाद अपने आप ही बहुत बड़ा हो जाएगा। और फिर उसके बाद हाथों की मदद से इसे राउंड करेंगे और ऐसे राउंड करेंगे कि इसमें कोई भी क्रैक ना हो। अगर क्रैक रहेगा तो आपका rasgulla फट जाएगा। इसी तरीके से हम सारे तैयार कर लेंगे। सो गाइज़, ये प्रोसेस आप सीख गए ना। इधर चाशनी भी अच्छे से बन गया है। सो गाइज़, इसमें से थोड़ा सा चाशनी ना हम बाहर निकाल लेंगे क्योंकि लास्ट में हमें चाहिए होगा। इसे हम साइड में रख देंगे। उसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे।
करीबन एक कप और फिर उसमें उबाल आने देंगे और फिर धीरे धीरे कर कर एक एक rasgulla डालेंगे और ऐसे डालेंगे कि जो उबाल है ना वो कम ना हो और इसे ढक देंगे और कुक होने देंगे कम से कम 10 मिनट तक। 10 मिनट बाद आप देखेंगे अभी भी ये फूले नहीं है ठीक तरीके से, बट अभी थोड़ी देर बाद ये फूल जाएंगे। तब तक हम एक कटोरी में पानी लेंगे और उसमें एक चम्मच Maida डालेंगे और एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। ये घोल ना हमारे rasgulla को कुक होने में बहुत अच्छे से हेल्प करेंगे और हमारे rasgulla भी कितने बड़े हो गए साइज़ में गाइस, देखिए। सो गाइस अभी ना ये कुक नहीं हुए हैं, तो अब हमें क्या करना है ना, एक एक चम्मच डालना है इसमें। जैसे उबाल आ रहा है हमें एक चम्मच डालना है, फिर उबाल आएगा फिर एक चम्मच डालना है। ऐसे करके ये कटोरी ख़त्म करना है हमें। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन याद रहे बहुत ही सही होगा। और आप ना rasgulla के भी दस दस मिनट पाँच पाँच मिनट में पलटते भी रहिएगा। और इस तरीके से हमने दो कटोरी इन टोटल डाला है। अब आप देख सकते हैं Maida डालने के बाद, यानी Maida वाली घोल डालने के बाद ऊपर बहुत सारे ना इस तरीके से गंदगी जम गई है, जिसे मैं कलछुल की मदद से निकाल दे रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। फिर इसमें उबाल आएगा और फिर से गंदगी एक तरफ आ जाएगा और फिर से मैं गंदगी निकाल दूँगी। ऐसे करते करते हमें 10 मिनट तक rasgulla को कुक करना है। सो गाइज़ इस तरीके से हम rasgulla को कुक करेंगे और हमारा rasgulla कुक होके तैयार हो जाएगा। सो गाइज़ मैंने फिर से पानी डाला है और इस बार नॉर्मल पानी में डाल रही हूँ। और गाइज़ देखिए ये कितना अच्छे तरीके से rasgulla कुक हो रहा है। और अब ना इसे गरम-गरम हम 10 मिनट तक इसमें छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए। और ये देखिए इतनी सारी गंदगी ना निकल के आ गई है सामने। सो गाइज़ अभी rasgulla 10 मिनट के बाद रेडी हो गया है और ये खाने के लिए ना बहुत ही अच्छे से तैयार है। आप ना इसे अगर 5 घंटे तक रख देते हैं ना ऐसे ही, तो उससे क्या होगा कि rasgulla बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। बट अगर आप तुरंत भी खाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है गाइस, आप देखिए। और साथ ही साथ ना जब आप इसे Sugar सिरप में डालेंगे तो ये अपना शेप जो है ना वापस से अपने शेप में आ जाएगा। सो, इस rasgulla की यही खासियत है, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्पंजी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। और ये देखिए Sugar सिरप में डालने के बाद ये अपने शेप में वापस आ जा रहा है। सो गाइज़ अगर आपको ये परफेक्ट rasgulla की recipe अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप rasgulla ये रेसिपी ट्राई कर रहे हो और अगर आपको कोई भी परेशानी आ रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट करें, मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई दूंगी और बताऊंगी कि ये दिक्कत आपकी कैसे सॉल्व हो सकती है। और मेरे चैनल पे आपको दिखेंगी बढ़िया बढ़िया ऐसे ही रेसिपीज़। गाइस मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ, ये देखिए अंदर से कितने अच्छे से स्पंजी है, सॉफ्ट है और छेना बहुत अच्छी तरीके से कुक भी हो गया और खाने में लाजवाब है। सो गाइज़ मैं ना अभी एक rasgulla बनाऊंगी जिसमें आप Maida वगैरह भी यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ छेना का तो उस रेसिपी को सीखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मैं जल्द ही वो रेसिपी भी लाने वाली हूँ। So guys thank you, bye bye.